ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, Oh My God 2 का टीजर रिलीज होने के बाद में सोशल मीडिया पर एक न्यूज़ काफ़ी वायरल हुई या वायरल कराई गई, जो भी हो, कि Censor Board ने फिल्म पर रोक लगा दी है। मैंने Oh My God 2 का जो टीजर रिव्यू किया था या उसके बाद भी जो मैंने एक वीडियो अपलोड किया, उसके नीचे भी कुछ कमेंट्स अचानक से आने लग गए कि भाई Censor Board ने फिल्म पर रोक लगा दी है, बैन लग, बैन कर दिया है वगैरह, इस प्रकार के कुछ कमेंट्स मैंने पढ़े। तो मुझे भी बड़ा आश्चर्य हुआ कि भाई ये <laughs> ये मैं क्या पढ़ रहा हूँ, क्योंकि क्लियरली ऐसा कभी होता नहीं है। बिल्कुल रेयर से रेयर, बिल्कुल कोई एक्सेप्शन हो तब शायद कभी हुआ हो, पर ऐसा कभी होता नहीं कि भाई Censor Board किसी फिल्म पर ऐसे रोक लगा दे या बैन कर दे। फिर मैंने थोड़ा सा जब सर्च किया तब पता चला कि भाई रोक वगैरह कुछ लगा ही नहीं है, कुछ ए सर्टिफिकेट दिया ऐसा पढ़ने को मिलता है और उसके बाद में Censor Board ने फिल्म को Revision कमिटी के पास में भेजा है। हालांकि जितना मैंने आज तक देखा हुआ है, फिल्म का जो सर्टिफिकेट है वो फिल्म रिलीज़ होने से कुछ दिन पहले ही लिया जाता है, कुछ दिन पहले Censor Board के पास में भेजा जाता है और ज़्यादातर हम देखते हैं कि रिलीज़ होने से कुछ दिन पहले ही आ, सेंसर सर्टिफिकेट क्या है, कौन से कौन से कट्स लगाए गए, ये न्यूज़ सामने आती है। हो सकता है इसको जल्दी सबमिट किया गया हो, पता नहीं, जो भी हो, पर बस Revision कमिटी के पास में भेजा है ऐसा पढ़ने को मिलता है। और ये भी जो है वो मुझे बस इसलिए किया गया लग रहा है क्योंकि आदि पुरुष के समय जो क्रिटिसिज्म झेलना पड़ा था, जो आलोचना Censor Board की हुई थी, उस कारण से बस एक सेफ प्ले करने के लिए इसको अभी Revision कमिटी के पास में भेजा है, ऐसा शायद दिखाया जा रहा है या जो भी हो। मुझे आ, मतलब अभी ए सर्टिफिकेट दे दिया है तो कुछ कट्स वगैरह लगाने के लिए बोले होंगे, कुछ सीन्स को उन्होंने कट किया होगा, कुछ शब्दों को उन्होंने म्यूट किया होगा, तो उसके बाद में फिर Revision कमिटी के पास में उन्होंने क्यों भेजा, क्या इसके पीछे का कारण है, क्या कुछ बहुत ही ज़्यादा Problematic Censor Board को लगा, उस कारण से क्या वे Revision कमिटी के पास में उन्होंने भेजा है, ये डिटेल्स तो अभी कहीं पर भी उन्होंने रिवील नहीं किए हैं। पर मुझे जितना लगता है कि बाद में अगर इसको लेकर कुछ विवाद होता है तो Censor Board के पास में ये कहने के लिए हो कि भाई हमने तो Revision कमिटी के पास में भेजा था, शायद इस कारण से उन्होंने एक सेफ प्ले करते हुए इसे Revision कमिटी के पास में भेज दिया है। अब वहाँ पर भी देखिए हो होकर क्या हो सकता है कि जो कुछ कट्स लगाने के लिए बोले होंगे, आ, शायद उनमें से कुछ कट कट्स को वो कम कर दे, कुछ सीन्स को और आ, रहने दे, कट ना लगाए या और कुछ ज़्यादा कट्स लगा दे, हो सकता है ऐसा कुछ वहाँ पर। पर बैन लग जाए या फिल्म पर रोक लग जाए ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, ऐसा कभी होता नहीं, क्योंकि भाई फिल्म मेकर्स के पास में DISCLAIMER होता है कि भाई हम किसी की भावनाओं को आहत नहीं कर रहे, ये काल्पनिक कहानी है, इसको केवल मनोरंजन की दृष्टि से देखा जाए, हम सबकी भावनाओं का सम्मान करते हैं। जो टिपिकल सा DISCLAIMER सभी फिल्मों की शुरुआत में होता है, उसको थोड़ा सा शायद हो सकता है कि दो चार लाइन उसमें और ऐड कर दे, बड़ा DISCLAIMER कर दे, इंग्लिश के साथ में ही हिंदी में भी दिखा दे और साथ में ही उसको वो बोल कर भी, पढ़ कर भी बता दे। कई सारे बार हम देखते हैं कि कुछ ऐसा ज़्यादा विवादास्पद होता है तो DISCLAIMER को पूरा पढ़कर भी बताया जाता है, इंग्लिश में भी पढ़कर बताया जाता है, हिंदी में भी पढ़कर बताया जाता है। तो हो होकर वैसा कुछ हो सकता है। और जो Revision Committee डिसीजन लेगी उससे अगर फिल्म के मेकर्स सहमत नहीं होंगे तो उनके पास में कोर्ट जाने का एक विकल्प है। वे कोर्ट जा सकते हैं, कह सकते हैं कि भाई हमारी फिल्म के साथ में अन्याय हुआ है, ये सीन्स कट नहीं होने चाहिए। तो उसके बाद कोर्ट जो निर्णय लेगा वो ही फाइनल होगा। तो ये केवल हो सकता है, पर बैन लग जाए या कुछ रोक लगा दी जाए ऐसा मुझे तो कम से कम नहीं लगता। मुझे जो मेन मूल समस्या, प्रॉब्लम जो लगती है वो यही है कि भगवान शिव जी को सामने रखकर सेक्स एजुकेशन को प्रमोट करने का जो विषय हमें पढ़ने को मिल रहा है, इवन आईएमडीबी पर हो, विकिपीडिया से तो उन्होंने अभी हटा दिया, कल तक तो दिख रहा था विकिपीडिया पर भी सेक्स एजुकेशन पर फिल्म आधारित है ऐसा, अभी वहाँ से वो डिस्क्रिप्शन से हट गया, पर आईएमडीबी पर तो अभी भी मैंने देखा कि दिख रहा है सेक्स एजुकेशन विषय। और पिछले वर्ष Akshay Kumar का भी वो जेदा फिल्म फेस्टिवल वाला इंटरव्यू, वो आर्टिकल भी मैंने दिखाया था, और पचासों मीडिया आर्टिकल्स है तब से लेकर के उस समय ही, मैंने तो फरवरी में ही वीडियो बनाया था, उस समय भी पचासों आर्टिकल्स देखने को मिल रहे थे बड़े बड़े मीडिया हाउस के कि फिल्म सेक्स एजुकेशन पर आधारित होने वाली है OMG 2, ऐसे रिपोर्ट्स में बताया जा रहा था। तो ये मुझे बहुत प्रॉब्लमेटिक लग रहा है, क्योंकि भाई भगवान शिव जी को बीच में रखकर आप आपको जो प्रमोट करना है, सेक्स एजुकेशन को आप प्रमोट करिए, रेडिकल जेंडर आइडेंटिटी को प्रमोट करिए, सेक्सुअल लिबरेशन को प्रमोट करिए, आपको अधिकार है पूरा उसका, अपने नाम पर करिए ना। हमारे कल्चर को, हमारी आस्था को बीच में लाना ये सही नहीं है। और देखिए, कुछ मित्र कह रहे हैं कि भाई इसमें कोई आ, कुछ आ, मैंने देखा Twitter पर कुछ जो फैन क्लब्स वगैरह है या फिर पीआर टीम होगी, कौन है मैं नहीं जानता, पर वे कुछ आर्टिकल शेयर कर रहे हैं, उनमें दिखा बताया जा रहा है कि भाई इसमें कोई होमोसेक्सुअलिटी नहीं है, आ, इस प्रकार के आर्टिकल्स है। भाई मैंने फरवरी में भी वीडियो बनाया था और अभी भी जो टीजर रिव्यू किया उसके बाद भी जो मैंने वीडियो बनाया, तीनों वीडियोज़ में मैंने सेक्स एजुकेशन इसका विषय है यही शब्द उपयोग किया है और ये कहा है कि भाई एलजीबीटीक्यू जो एजेंडा है वो सेक्स एजुकेशन का ही पार्ट है, उन दोनों को आप कैसे अलग कर सकते हैं? सेक्स एजुकेशन मतलब क्या आपको लगता है कि केवल कुछ एसटीडीज, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेस के बारे में बताया जाने वाला है या केवल कॉन्डम का महत्व बताया जाने वाला है? वो तो भाई ऑलरेडी पढ़ाया जा रहा है ना एसटीडीज के बारे में, जितना मुझे पता है नौवीं दसवीं कक्षा में कुछ उसके बारे में जानकारी है भी। तो क्या केवल वो आपको लग रहा है कि कोई बायोलॉजी की क्लास होने वाली है? तो सेक्स एजुकेशन का मुख्य अंग है भाई एलजीबीटीक्यू एजेंडा, जो सेक्सुअल लिबरेशन हो या फिर जो जेंडर आइडेंटिटी का एजेंडा है जिसको ट्रांसजेंडरिज्म जो कहा जाता है, ये सारी बातें उसका अंग है, उसको आप कैसे अलग कर सकते हैं? और मैं फिर से कहूँगा, कई सारे मित्रों को ये भ्रम होता है किन्नर समाज यानी ट्रांसजेंडर, नहीं, दोनों अलग अलग है। किन्नर समाज उन्हें इंग्लिश में इंटरसेक्स कहा जाता है, हिंदी में मध्यलिंगी, उभयलिंगी ऐसे अलग अलग शब्द है। उनका जन्म ही स्त्री और पुरुष से अलग अंग के, शारीरिक अंग के साथ में उनका जन्म होता है। ट्रांसजेंडरिज्म जो आइडियोलॉजी है या जिसे जेंडर आइडेंटिटी का एजेंडा भी कहा जाता है, उसके अनुसार बायोलॉजिकली हमारा जो शरीर है वो हम नहीं है, वो हमारा जेंडर नहीं है। बाद में हमें जाकर हमारा असली जेंडर पता चलता है और फिर उसके बाद में वो gender affirmation surgery, sex change operation, puberty blockers, hormones लेना और उसके बाद में अपने शरीर को चेंज करना, वो उसको वो पूरी जेंडर आइडेंटिटी की जो उनका वो आइडियोलॉजी है, विचारधारा है या जो एजेंडा है उनका, वो है, वो अलग है। किन्नर समाज अलग है। तो जो भी हो, सेक्स एजुकेशन पर आधारित इस फिल्म का विषय होने वाला है जो हमें पढ़ने को मिलता है, वो मेरे अनुसार प्रॉब्लमेटिक है वो, और मैं उसका समर्थन नहीं करता। जिनको करना है करे, मैं तो हमेशा कहता हूँ भाई ये मेरे व्यक्तिगत विचार है, मैं किसी पर थोप नहीं रहा, आपको करना है समर्थन करिए। मुझे ये भयानक लगता है बच्चों को इन सब बातों से क्या मतलब, और उनके दिमाग में आप ये बातें क्यों डाल रहे हैं, मुझे ये बातें चिंतित करती है। बाकी Censor Board की जो बात है वो तो बस सेफ प्ले करने के लिए ही बस इस प्रकार की न्यूज़ सामने आई है, ऐसा लग रहा है। लग तो नहीं रहा कि फिल्म पर कुछ बैन वगैरह लगेगा या ऐसा कुछ होगा। हो होकर कुछ जो Problematic Scenes या प्रॉब्लमेटिक Dialogues वगैरह जो कुछ होंगे उनको ज़्यादा से ज़्यादा वो कट कर देंगे, पर जो मेन थीम है वो ही मुझे प्रॉब्लमेटिक लग रही है। इस पर आपके विचार क्या है मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।